नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि टाटा 407 ई एक्स water pump कैसे चेंज करें। इसके लिए हमें रेडिएटर को खोलना पड़ेगा। मैंने रेडिएटर को खोलकर आगे की तरफ धकेल लिया है और उसके बाद पंखे को खोल लिया है। पंखे को खोलने के बाद उस हमें water pump की जो पुली है वो उतारनी पड़ेगी और फैन बेल्ट भी उतारनी पड़ेगी। उसके बाद हमें तेरह नंबर की गोटी लेकर सभी जो चार बोल्ट हैं तेरह नंबर के, उनको खोलना पड़ेगा। उनको खोलने के बाद हमें जो वाटर होज पाइप है उनको खोलना पड़ेगा। इस गाड़ी में इस गाड़ी में water pump की जो सील है वो लीक हो गई है। उस सील की वजह से इसमें से पानी निकलने लगा। पानी निकलने की वजह से हमें इसे नया बदलना पड़ेगा ताकि इससे इंजन को कोई हानि ना हो। अगर हमारे इंजन का पानी निकल जाएगा तो वह गर्म होकर सीज हो जाएगा। लीजिए, ये है जी इसकी पुरानी वाटर बॉडी और ये ब्लॉक है जी। मैंने इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। ये है जी गाड़ी जिसका हम water pump change कर रहे हैं, water pump change कर रहे हैं। देखिए, ये फैन बेल्ट है और फैन बेल्ट का नंबर है जी। ये जी इसमें फैन बेल्ट का नंबर और इसमें सिक्स छः लाइन होती हैं। इस ये देखो, मैंने नई water pump ले लिया है और ये पुराना है जी। और मैंने इसे एनाबॉन्ड लगाई है जी। एनाबॉन्ड लगाकर अच्छी तरह से लगाएं ताकि कहीं से लीकेज ना रहे। अगर लीकेज होगा तो हमें water pump दोबारा खोलना पड़ेगा। उसके हम उसके लिए हमारी डबल मेहनत होगी। लीजिए, मैंने इसको कस लिया है, चारों बोल्टों को अच्छी तरह से टाइट कर लिया है। टाइट करने के बाद मैंने सारे जो होज पाइप हैं, वाटर होज पाइप, उनको लगा लिया है और पंखे को भी टाइट कर दिया है। पंखा, पुली सबको टाइट कर दिया है, टाइट कर दिया है। इनको एक उचित मात्रा में टाइट करें, ज़्यादा ना टाइट करें। मैंने रेडिएटर, इंटरकूलर के पाइप सभी लगा लिए हैं। अभी मैं फैन बेल्ट लगा रहा हूँ। फैन बेल्ट लगाने का तरीका है जी, ये आपके किसी भी वक्त रास्ते में काम आ सकता है। देखिए, ये मेरे ड्राइवर भाई ध्यान से देखें। पहले तो अल्टरनेटर, water pump और जो क्रैंक शाफ्ट की जो पुली है, तीनों पर फैन बेल्ट को चढ़ा लें। फिर अल्टरनेटर का जो बोल्ट है सोलह नंबर का, ऐसे किसी टायर लीवर या राड की सहायता से अल्टरनेटर को पीछे की तरफ धकेले और बोल्ट को अंदर घुसेड़ दें।
बोल्ट को अंदर धकेल दे, धकेलने के बाद इसमें नट लगा दे। नट लगा, नट को टाइट करने से पहले हमें बेल्ट को एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर हम चूड़ी को पीछे की तरफ़ खींचते हैं या चूड़ी को उतारते हैं तो बेल्ट टाइट हो जाएगा और जो अंदर की तरफ़ टाइट करेंगे तो बेल्ट लूज हो जाएगा। बेल्ट एक उचित मात्रा में टाइट करना ज़रूरी है, नहीं तो हमारे अल्टरनेटर या water pump का बैरिंग टूट जाएगा। अगर हमने ज़्यादा टाइट कर दिया तो। लीजिए, मैंने टाइट कर दिया है, सारे बोल्ट टाइट कर लिए हैं। ये ड्राइवर साहब गाड़ी में कूलेंट डाल रहे हैं। अभी हम इसे स्टार्ट करके चेक करेंगे इसकी लीकेज वगैरह को। लीजिए, ये चेक हो गया। हाँ तो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और जो बाजू में बेल नोटिफिकेशन है उसे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।